नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। gk पिछले 30 साल से बार बार पूछे गए क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। ये क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी करें उसमें फंस सकते हैं। पूरे क्वेश्चन लगा लेना, अच्छे से याद कर लेना, मजा आएगा पढ़ के। वीडियो एक नंबर होने वाला है, शानदार सिलेक्टेड क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखो, राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है तो राष्ट्रपति पद का जो चुनाव होता है ये निर्वाचन आयोग के द्वारा संचालित होता है। ऑप्शन नंबर सी निर्वाचन आयोग राइट आंसर है। कोयला एक क्या है, तत्व, यौगिक या मिश्रण? तो जो कोयला है, कोयला एक तत्व है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, कोयला एक तत्व की श्रेणी में आता है, राइट आंसर है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो मौलिक अधिकारों की रक्षा अनुच्छेद 32 के तहत होती है। ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 32 राइट आंसर है। मात्र एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैंने अपना साम्राज्य खो दिया, किसका कथन था? तो ये कौन सा शासक था जिसने बोला था मात्र एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैंने अपना साम्राज्य खो दिया? Sher Shah Suri. Option number A Sher Shah Suri प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन से रोग युग्म विषाणुजन्य है? तो विषाणु के द्वारा या वायरस के द्वारा जो रोग होते हैं वो है आपका एक तो खा, काली खांसी और दूसरा है स्लीपिंग सिकनेस, अनिद्रा। ऑप्शन नंबर सी काली खांसी और अनिद्रा राइट आंसर है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल ओडायर या फिर ओडायर, निम्न में से इसको किसने मारा था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जो जनरल ओडायर था उसको उधम सिंह ने मारा था। Option number C Udham Singh ji ने राइट आंसर है। भूकंप के दौरान कौन सी तरंगें उत्पन्न होती हैं? तो भूकंप के दौरान भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती हैं। ऑप्शन नंबर बी भूकंपीय तरंगें प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक तारा जो नीला दिखाई देता है वह है, तो एक तारा, तारे की बात हो रही है, यदि उसका कलर नीला होगा तो सूर्य से अधिक गर्म है वो। ऑप्शन नंबर बी सूर्य से अधिक गर्म प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो नीला तारा दिखाई देगा वो सूर्य से अधिक गर्म होगा, याद रखिएगा। स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान हुए असहयोग आंदोलन की परिकल्पना में क्या शामिल नहीं था? तो जो असहयोग आंदोलन हुआ था उसके बाद जो मशहूर हिंसा हो गई थी वो शामिल नहीं था। ऑप्शन नंबर सी मशहूर हिंसा उसमें शामिल नहीं थी। आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम किसमें मिलता है? तो आयुर्वेद का जो उल्लेख है सबसे पहले मिलता है अथर्ववेद में। ऑप्शन नंबर यहां पर डी अथर्ववेद में आयुर्वेद का सबसे पहले उल्लेख मिलता है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है तो भारत में राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है ये एकल हस्तांतरणीय मद पद्धति द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर बी एकल हस्तांतरणीय मद पद्धति राइट आंसर है। भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया है या किया गया था? तो सचिव का पद निर्मित किया गया था आपका भारत सरकार अधिनियम अठारह के तहत, ऑप्शन नंबर बी।
बारूद क्या होता है? तत्व यौगिक या मिश्रण। तो बारूद जो है एक मिश्रण है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, बारूद एक मिश्रण है, राइट आंसर है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों की संरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था अनुच्छेद 29 में की गई है, ऑप्शन नंबर भी अनुच्छेद 29 राइट आंसर है। कृषकों की सहायता के लिए शेर शेरशाह सूरी ने कौन सी व्यवस्था आरंभ की थी? तो कृषकों की सहायता के लिए शेरशाह सूरी ने पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था स्टार्ट की थी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। विषाणु जनित रोग इनमें से कौन सा है? तो विषाणु के द्वारा जो होने वाले रोग हैं वो हैं आपके hepatitis, option number D hepatitis विषाणु जनित रोग है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से कितने, किसने इस्तीफा दे दिया था? तो वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से शंकरन नायर जी ने इस्तीफा दिया था, option number C Sankaran Nair ji right answer है। भूपर्पटी में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली धातु बताइए। तो भूपर्पटी में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में एल्यूमिनियम पाई जाती है, ऑप्शन नंबर ए एल्यूमिनियम सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली धातु है। किस रंग के तारे का तापमान अधिक होगा? तो सबसे अधिक होगा नीले रंग के तारे का तापमान, ऑप्शन नंबर ए नीले रंग के तारे का तापमान सबसे अधिक होगा। अभिनव भारत समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो अभिनव भारत समाज, इसकी स्थापना विनायक सावरकर जी के द्वारा की गई थी, option number B Vinayak Savarkar ji के द्वारा अभिनव भारत समाज की स्थापना की गई थी। दोस्तों जो ये क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं और इसकी हमने पीडीएफ बना ली है, दस हजार क्वेश्चन इकट्ठे कर लिए। कितने क्वेश्चन? gk के दस हजार क्वेश्चन। आप में से जो भी ले सकता है जिसकी क्षमता है दस हजार क्वेश्चन ये ले लेना। तीन सौ रुपए की पीडीएफ है, लेकिन हमने थोड़ा कम कर दिया है कि सभी ले सकें। निन्यानवे रुपए रखा है चार्ज। निन्यानवे रुपए में आपको दस हजार क्वेश्चन यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेंगे और ये आपके एग्जाम में gk के क्वेश्चन है, फंस सकते हैं, तीस साल से बार बार आ रहे हैं। पीडीएफ इसको भी चाहिए, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। नीचे दिए गए नंबर पर फोन लगा के बात कर लेना, बाकी जानकारी आपको दे देंगे, ठीक है। नीचे दिए गए नंबर को सेव कर लेना, आपको ये वीडियो भर शो होगा, जिसको भी पीडीएफ लेना है वो बात कर लेना कॉल लगा के, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, संसार में पौधों के वितरण का अध्ययन क्या कहलाता है? संसार में पौधों के वितरण का अध्ययन फाइटो जियोग्राफी कहलाता है। यहाँ पर option number A phyto geography right answer है। किस वेद में सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है? तो सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ अथर्व वेद में कहा गया है। Option number D Atharva Veda right answer है। भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बात अयोग्यता मानी जाएगी? तो राष्ट्रपति बनना हो तो आप यदि कोई लाभ के पद को ग्रहण किए होगे तो राष्ट्रपति नहीं बन सकते। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर लाभ के पद को त्यागना पड़ेगा आपको। किसी अधिनियम की, किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? तो प्रांतीय स्वायत्तता ये 1935 का जो अधिनियम था उसकी मुख्य विशेषता थी प्रांतीय स्वायत्तता। निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रण नहीं है? यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपका ग्रेफाइट एक मिश्रण नहीं है। ऑप्शन नंबर एक ग्रेफाइट एक मिश्रण की श्रेणी में नहीं आता, याद रखना। बाकी कांच, पीतल और इस्पात ये मिश्रण है। मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के से संबंधित है?
अनुच्छेद 24 ये बच्चों के शोषण से संबंधित अनुच्छेद है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। शेरशाह के समय निर्मित सराय निम्नलिखित में से किस काम में नहीं आती थी? तो शेरशाह के समय जो सराय थी, उस वो डाक चौकी थी, यात्रियों के लिए भी थी और अधिकारियों के लिए भी थी। शस्त्रागार, वहां पर शस्त्र नहीं रखे जाते थे। Option number D. BCG vaccine का प्रयोग किस रोग से बचाव के लिए होता है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से आएगा आपका तपेदिक रोग उसमें शामिल है। ऑप्शन नंबर ए तपेदिक शामिल है बीसीजी के टीके के बचाव के लिए। जलियांवाला बाग हादसे से कौन सा ब्रिगेडियर संबंधित था? तो जलियांवाला बाग हादसा जो हुआ था आपका जनरल डायर या general O'Dwyer. Option number B यहां पर राइट आंसर है। भूपर्पटी में पाए जाने वाला दूसरा सर्वाधिक प्रचुर तत्व कौन सा है? तत्व की बात हो रही है तो सबसे प्रचुर तत्व है आपका सिलिकॉन। ऑप्शन नंबर यहां पर भी सिलिकॉन राइट आंसर है। ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? तो ब्लैक होल की जानकारी सबसे पहले एस चंद्रशेखर ने दी थी। Option number C S Chandrasekhar right answer है। लाला लाजपत राय का निवास स्थल क्या है? तो लाला लाजपत राय जी का निवास स्थल है आपका Punjab. Option number C Punjab जो है ये लाला लाजपत राय जी का निवास स्थल है, राइट आंसर है। पराग कणों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पराग कणों का अध्ययन आपका पैलिनोलॉजी कहलाएगा। ऑप्शन नंबर बी पैलिनोलॉजी पराग कणों का अध्ययन कहलाएगा। शुक्ल यजुर्वेद एवं कृष्ण यजुर्वेद का संबंध किस वेद से है? तो शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद यजुर्वेद में के ही ये पार्ट हैं। ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो राष्ट्रपति पद का चुनाव संबंधी कोई विवाद हो उच्चतम न्यायालय को इसको निर्दिष्ट किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी उच्चतम न्यायालय राइट आंसर है। संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम डैश द्वारा किया गया था। तो संघीय प्रणाली का सबसे पहला प्रयास ये भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर सी भारत सरकार अधिनियम 1935 राइट आंसर है। रंजक चूर्ण है क्या? तो ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण ये आपका एक यौगिक है। ऑप्शन नंबर बी एक यौगिक है, विरंजक पाउडर, विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है अनुच्छेद नंबर उन्नीस एक में। ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद नंबर उन्नीस एक राइट आंसर है। निम्नलिखित मध्ययुगीन शासकों में से कौन एक उच्च शिक्षित था जिसने जौनपुर में शिक्षा प्राप्त की थी? तो शेरशाह जो था ये उच्च शिक्षित था और इसने जौनपुर में शिक्षा प्राप्त की थी। Option number D Sher Shah right answer है। निम्नलिखित में से किस बीमारी के लिए अभी तक कोई टीका उपलब्ध नहीं है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से मलेरिया के लिए अभी तक कोई भी टीका नहीं बना है। ऑप्शन नंबर बी मलेरिया के लिए अभी भी कोई भी टीका उपलब्ध नहीं है, नहीं बना है। जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ था? तो जलियांवाला बाग नरसंहार ये आपका हुआ था, राइट आंसर हो जाएगा रोलेट एक्ट के विरुद्ध। Option number B Rowlatt act के विरुद्ध हुआ था जलियांवाला बाग नरसंहार। चंद्रमा किस खगोलीय पिंड के चारों ओर घूमता है? तो चंद्रमा घूमता है पृथ्वी के चारों ओर। ऑप्शन नंबर यहां पर भी चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर घूमता है, राइट आंसर है। तारों के अतिरिक्त आकाशगंगा में पाए जाते हैं क्या?
तो तारों के अलावा गैस एवं धूल के कण आकाशगंगा में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी। इनमें से किस एक स्वतंत्रता सेनानी का मूल नाम मणिकर्णिका था? तो मणिकर्णिका जो मूल नाम था ये रानी लक्ष्मीबाई जी का मूल नाम था। Option number D, Rani Lakshmibai ji का मूल नाम था मणिकर्णिका। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो फलों का अध्ययन होता है उसको कहा जाता है pomology. Option number D pomology right answer है। शास्त्रीय संगीत के सिद्धांत की विवेचना की गई थी किसमें? तो शास्त्रीय संगीत के सिद्धांत की विवेचना सामवेद में की गई है। ऑप्शन नंबर डी सामवेद में की गई है। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति अपनाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया था? तो केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा हुआ था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। निम्न में से कौन एक यौगिक है? तो स्टील, पीतल, रेत और हीरा में से यौगिक है आपका रेत। रेत एक यौगिक है। ऑप्शन नंबर सी रेत राइट आंसर है। भारत में द्वितीय अफगान राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? तो भारत में दूसरे अफगान राज्य का संस्थापक माना जाता है शेरशाह सूरी को। Option number A Sher Shah Suri right answer है। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने पोलियो का टीका विकसित किया था? तो पोलियो का टीका विकसित करने का श्रेय जाता है जोनास एडवर्ड एडवर्ड शाल्क को या Jonas E Salk, option number B. Rowlatt Act किस वायसराय के काल में पारित हुआ था? तो रोलेट एक्ट ये आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में पारित हुआ था। Option number C Lord Chelmsford right answer है। हमारी आकाशगंगा की केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो आकाशगंगा की केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को 25 करोड़ वर्ष लगते हैं। ऑप्शन नंबर सी 25 करोड़ वर्ष राइट आंसर है। महाराष्ट्र में अवस्थित मुरुद जन मुरुद जंजीरा किला चारों ओर से किससे घिरा हुआ है? तो मुरुद जंजीरा किला ये चारों ओर से जल से घिरा हुआ है। ऑप्शन नंबर डी जल से घिरा हुआ है, राइट आंसर है। पौधों को नाम देने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? तो पौधों को नाम देने वाला विज्ञान इसको वर्गिकी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी वर्गिकी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो ऋग्वेद पर आधारित है सामवेद का संकलन। ऑप्शन नंबर बी सामवेद का संकलन। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? तो राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है अप्रत्यक्ष रूप से। ऑप्शन नंबर बी अप्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था किसमें? तो अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान भारत सरकार अधिनियम 1935 में शामिल किया गया था। ऑप्शन नंबर ए भारत सरकार अधिनियम 1935 राइट आंसर है। पदार्थ की चतुर्थ अवस्था क्या कहलाती है? तो पदार्थ की चौथी अवस्था होती है आपकी plasma. Option number C plasma चौथी अवस्था होती है पदार्थ की। हुमायूं द्वारा दिल्ली सल्तनत के पराभव के उपरांत किस धातु का सिक्का सर्वप्रथम चलाया गया था? तो दिल्ली सल्तनत के पराभव के उपरांत सिक्का चलाया गया था आपका सोने का सिक्का। ऑप्शन नंबर ए सोने का सिक्का।
राइट आंसर है। शिशुओं को दी जाने वाली ट्रिपल वैक्सीन डीपीटी किस रोगों से प्रतिरक्षा करती है? तो डीपीटी जो है ये काली खारी, काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया। ऑप्शन नंबर सी, काली खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया से प्रतिरक्षा करती है। रोलेट एक्ट का लक्ष्य क्या था? तो जो रोलेट एक्ट था, बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमों की सुनवाई संक्षिप्त प्रक्रिया में करना। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड किसे कहा जाता है? तो प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड जो है ये आकाश गंगा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आकाश गंगा को प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड कहा जाता है। चंद्रमा की किस अवस्था में चंद्रमा अदृश्य हो जाता है, मतलब गायब हो जाता है? तो अमावस्या के समय चंद्रमा जो है अदृश्य हो जाएगा, गायब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी। अकबर की प्रशासनिक सीट इनमें से कौन सी थी? अकबर जो था ये दिल्ली से जो है शासन करता था। ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली से शासन करता था अकबर। अनुवांशिकता एवं विभिन्नता के बारे में जानकारी देने वाली वनस्पति विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो अनुवांशिकता और विभिन्नता के बारे में अनुवांशिकी के द्वारा जो है जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर सी अनुवांशिकी राइट आंसर है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी जो है किस नदी का जिक्र है? तो ऋग्वेद में सरस्वती नदी का जिक्र है, जो कोई सबसे पवित्र मानी गई है ऋग्वेद में। एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए जितनी चाहे उतनी बार चुना जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी, कोई भी इसकी सीमा नहीं है। भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो सार्वभौम सत्ता सौंपने की जो योजना है इसको माउंटबेटन योजना भी कहा जाता था। ऑप्शन नंबर सी माउंटबेटन योजना राइट आंसर है। निम्न में से कौन ना तो तत्व है और ना ही यौगिक? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से वायु जो है ये ना तो तत्व है और ना ही यौगिक। ऑप्शन नंबर ए, वायु ना तो तत्व है ना ही यौगिक। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन अनुच्छेद संतावन, फिफ्टी सेवन, ऑप्शन नंबर यहां पर डी, अनुच्छेद 57 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण किया कब? तो हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर सबसे पहली बार आक्रमण किया और यह सन था आपका 1532 ईस्वी। ऑप्शन नंबर ए 1532 ईस्वी राइट आंसर है। गांधी जी ने जब खेड़ा का दौरा किया था तो कौन उनके साथ मौजूद नहीं था? तो गांधी जी के साथ महादेव देसाई थे, इंदुलाल याग्निक भी थे, आसफ अली ये मौजूद नहीं थे। Option number C Asaf Ali मौजूद नहीं थे। आकाशगंगा मिल्की वे वर्गीकृत की गई है, तो आकाशगंगा या मिल्की वे सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में वर्गीकृत की गई है। ऑप्शन नंबर ए सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में आकाशगंगा को वर्गीकृत किया गया, राइट आंसर हो जाएगा। रात्रि के समय रात्रि के आकाश में सबसे चमकीली वस्तु कौन सी होती है? तो सबसे चमकीली वस्तु होती है चंद्रमा, वो बहुत बड़ा होता है, उपग्रह हमारा हमारे पृथ्वी के बहुत पास है, ऑप्शन नंबर बी। बारहवीं शताब्दी में काकतीय राजाओं द्वारा बनवाया गया कौन सा किला था जिसे चौदहवीं शताब्दी में कुतुब शाही राजवंश द्वारा पुनर्निर्मित कराया गया? ये किला था आपका गोलकुंडा का किला। ऑप्शन नंबर एक गोलकुंडा का किला राइट आंसर है। पीडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो पीडोलॉजी में भूमि का अध्ययन होता है। ऑप्शन नंबर बी भूमि का अध्ययन होता है, राइट आंसर है। सबसे पुराना वेद इनमें से कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। और ये रहा आपका आज का आखिरी क्वेश्चन, इसमें आपसे पूछा गया है राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होना चाहिए? इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जिसको भी पीडीएफ की जानकारी चाहिए या पीडीएफ लेना है नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना। दो वीडियो रोज मिलते हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।